गुड इवनिंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका टारगेट विद चंद्रा में। और आज हम लोग बात करेंगे विश्व के भूगोल में प्रमुख घास के मैदान। तो जितने भी इम्पोर्टेंट आपकी घास के मैदान हैं और किस किस महाद्वीप में है, किस देश में है और वहाँ की वहाँ की जलवायु कैसी है, कौन कौन सी जीवधारी पाए जाते हैं वहाँ पर, इन सभी चीज़ों की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो एक छोटे से वीडियो में सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो आइए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको ये देखिए पृथ्वी का ये मैप दिखा दिखाया जा रहा है, ग्लोब दिखाया जा रहा है। और यहाँ पर आप ये जो मध्य वाली रेखा है, ज़ीरो अंश अक्षांश रेखा, जिसको विषुवत रेखा, इक्वेटर या भूमध्य रेखा बोलते हैं। इसके अलावा ज़ीरो से दस अंश अक्षांश उत्तरी और ज़ीरो से दस अक्षांश दक्षिणी, ये वाला जो एरिया है इसको हम बोलते हैं विषुवतीय प्रदेश, विषुवतीय प्रदेश। और 10 अंश से 30 अंश उत्तरी और 10 अंश से 30 अंश दक्षिणी जो है आपका, उसे हम उष्णकटिबंधीय प्रदेश बोलते हैं या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र बोलते हैं। इसके बाद 30 अंश से 60 अंश उत्तरी और 30 अंश से 60 अंश दक्षिणी जो है उसको हम नाम देते हैं शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध। वैसे आपको कहीं कहीं पे आप देखेंगे यहाँ पर कि साढ़े तेईस अंश उत्तरी, साढ़े तेईस अंश दक्षिणी के बीच का एरिया उष्णकटिबंध बताया जाता है और सही भी है वो। और उसके बाद साढ़े तेईस से साढ़े छाछठ तक तो वो जोन में दूसरे तरीके से बांटा गया है। हमने यहाँ पर सुविधा के अकॉर्डिंग आपको समझाने की वजह से इस तरीके का बांट दिया हुआ है। हमने वनस्पतियों के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको बांटा हुआ है। तो 30 से 60 तक आपका शीतोष्ण कटिबंध है, चाहे वो दक्षिणी हो चाहे वो आपका उत्तरी हो। इसके बाद ये जो 90 डिग्री वाला आप देख रहे हो, ये वाला एरिया जो है, मैंने इसमें ब्लैक लाइन खींची हुई है, ये आपका ध्रुवीय क्षेत्र है, उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र और दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र। तो ये पूरा पृथ्वी का जोन में वनस्पतियों के या घास के मैदानों के अकॉर्डिंग जोन पे यहाँ पर बांटा गया है ताकि चीज़ें समझ में आसानी से आए। अब इसको हम विश्व को मैप में भी देखेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो विषुवत रेखा है, जीरो अक्षांश रेखा, जो अब कि आपका दक्षिणी अमेरिका और इसके बाद आपका अफ्रीका महाद्वीप के बीचों बीच यहाँ से गुजरती हुई ऐसे चली जाती है। तो अब इसके ये जीरो अंश अक्षांश से जैसे हम दस अंश अक्षांश ऊपर जाएंगे और दस अक्षांश नीचे आएंगे तो ये आपका कहलाएगा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। इसके बाद उस 10 से 30 तक जाएंगे तो यहाँ तक आएगा, वो आपका कहलाएगा शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। और ये वाला जो एरिया आपका है ये आपका कहलाएगा ध्रुवीय क्षेत्र। ऐसे ही हम जब नीचे जाएंगे तो आपका ये वाला एरिया जो है वो आपका शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र में आएगा और सबसे नीचे वाला जो एरिया आएगा यहाँ पे वो आपका ध्रुवीय क्षेत्र में आएगा। तो ये दोस्तों हमने जोन के अकॉर्डिंग मैप के बारे मैप में आपको चीज़ें दिखाई। अब आप ये विश्व का मैप बना हुआ है, उत्तरी अमेरिका है, ग्रीनलैंड है, यूरोप है और ये आपका एशिया है, दोनों को मिलाकर यूरेशिया भी बोल देते हैं इसको। इसके बाद ये अफ्रीका महाद्वीप है, फिर आपका ये ऑस्ट्रेलिया है। दोस्तों यहाँ हम प्रमुख रूप से महाद्वीपों की बात नहीं कर रहे हैं, नहीं तो मैं एक एक महाद्वीप को यहाँ पर आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बताता, लेकिन हमारा प्रमुख टॉपिक जो है वो है विश्व के प्रमुख घास के मैदान। तो हम यहाँ सिर्फ इन्हीं चीज़ों के बारे में फोकस करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आपका जो विषुवतीय प्रदेश में पाए जाने वाले घास के मैदान हैं। तो विषुवतीय प्रदेश में देख रहे हैं आप, ये आपका सेलवास दिखाया जा रहा है, मैंने घास का यहाँ पर मार्क बनाया हुआ है, चिन्ह बनाया हुआ है, संकेत, और ये आपका यहाँ पर सेलवास है, अर्थात भूमध्य रेखा के पास में या जीरो अंश से दस अंश अक्षांश पर सिर्फ ये आपका है कौन सा सेलवास, जो कि आपका कहाँ पर पाया जाता है, ये आपका ये वाला जो एरिया है आपका ब्राज़ील का है, ये आपका वेनेजुएला का है, और ये आपका सेलवास जो है ये भी आपका दक्षिणी अमेरिका का हिस्सा है, जो कि अमेजन बेसिन या अमेजन घाटी में इस तरीके के ये जो घास के मैदान है वो पाए जाते हैं। दोस्तों अमेजन बेसिन है और अमेजन वर्षा वन जो है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा आपके ऑक्सीजन का क्या करते हैं, ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं, जिसकी वजह से पृथ्वी का फेफड़ा भी यहाँ के वर्षा वनों को कहा जाता है। तो सिलवास, सिलवास जो है, सिलवास तो कम से कम 50 मीटर तक ऊंचे वृक्ष होते हैं, और ये जो सिलवास है, सिलवास इसी मैदान पर, अच्छा अर्थात मुख्य रूप से अमेजन के मैदान पे ही, अमेजन बेसिन के मैदान पर ही ये प्रमुख रूप से सिलवास घास जो है वो पाई जाती है। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें यहाँ के जीवधारियों की, तो जीवधारी यहाँ पर जो हैं वो आपके यहाँ के जैसे आपका तितली है, मकड़ी है, कीड़े मकोड़े हैं। सांपों की बात करेंगे तो वाइपर प्रमुख रूप से पाया जाता है। इसके अलावा आपका एनाकोंडा, ये भी आपका इसी अमेजन वर्षा वन या विषुवतीय प्रदेशों में पाया जाता है। दोस्तों यहाँ क्या होता है, सूर्य की लंबवत किरणें सीधी यहाँ पर बारहों महीने पड़ती हैं, जिसकी वजह से यहाँ क्या होता है कि वाष्पीकरण जल का होता है और उसके बाद यहाँ पर बारिश भी घनघोर बारिश होती है। यहाँ के जंगलों की एक खास कारण विशेषता यह है कि ये जो यहाँ के जंगल हैं इतने ज़्यादा घने जंगल हैं कि ये सूर्य के प्रकाश को पाना चाहते हैं, जिसकी वजह से ये ऊपर लंबे होते चले जाते हैं। साथ साथ में यहाँ जो बारिश बराबर होती रहती है, जिसकी वजह से यहाँ लताएं पाई जाती हैं, झाड़ियाँ पाई जाती हैं, जो पेड़ों के आसपास इस तरीके से लिपट जाती हैं। अगर आपको इस अमेजन वर्षा वन के जंगलों में या सेलवास के जंगलों में आपको छोड़ दिया जाए तो आप अगर वहाँ पर आपको अगर टाइगर अगर दौड़ा ले तो आप भाग नहीं पाएंगे, उन्हीं लताओं में फंस जाएंगे। इस तरीके के इतना ज़्यादा घनघोर घने जंगल यहाँ पर पाए जाते हैं आपके सेलवास में, सेलवास के घास के मैदान में। तो सेलवास घास का मैदान जो है वो आपका विषुवत रेखीय प्रदेश में मुख्य रूप से आ, पाया जाता है। तो अब इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात हम लोग करेंगे उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की जब बात करेंगे तो आएगा आपका 10 अंश अक्षांश से 30 अंश अक्षांश उत्तरीय, 10 अंश अक्षांश से तीस अंश अक्षांश दक्षिणी, जिसमें से आपके लानोस के घास के मैदान आएगा, कैंपास के घास के मैदान आएगा, इसके अलावा सवाना के घास के मैदान आएगा। तो प्रमुख रूप से तीन घास के मैदान आएंगे जो एग्जाम पे मैं आपसे पूछे भी जाते हैं। सवाना की बात करें तो सवाना मुख्य रूप से आपका सूडान में पाया जाता है, और आपका ये जो कैंपास है, कैंपास आपका जो है ये आपका ब्राज़ील में, और लानोस घास के मैदान जो है वो वेनेजुएला में पाए जाते हैं। तो कैंपास घास के मैदान, लानोस कैंपास घास के मैदान जो आपके दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का जो देश है ब्राज़ील, वहाँ पे। और लानोस की बात करेंगे तो लानोस जो है आपका, ये आपका वेनेजुएला में घास के मैदान पाए जाते हैं। और सवाना जो कि अफ्रीका के पूर्वी हिस्से पर, उत्तरी पूर्वी हिस्से पर सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं। वैसे सवाना घास के मैदान आपके और यहाँ दक्षिण अमेरिका में भी हैं, कुछ हद तक आपके भारत में भी पाए जाते हैं। तो सवाना घास की एक प्रकृति होती है, एक प्रकार होते हैं जिसमें उस तरीके की वनस्पतियाँ, खासकर एक अलग विशेषता की की जो वनस्पतियाँ हैं वो पाई जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा अगर पूरे विश्व की बात करेंगे तो सवाना टाइप के जो आपके वनस्पतियाँ हैं या जो घास के मैदान हैं वो सबसे ज़्यादा अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी हिस्से पर, उत्तरी पूर्वी हिस्से पर पाए जाते हैं। और मुख्य रूप से किसी देश की बात करेंगे तो आपका आएगा कौन सा, सूडान देश में पाया जाता है। तो ये तीन आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ये भी पूछे जाते हैं। इसके बाद हम लोग बात करेंगे, ये तो आपका हो गया उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की बात हमने यहाँ पर कर ली। अब हम लोग बात करेंगे शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की, अर्थात जो 30 अंश से 60 अंश उत्तरी अक्षांश और 30 अंश अक्षांश से 60 अंश दक्षिणी अक्षांश में जो आपके वनस्पतियां या घास के मैदान पाए जाते हैं, हम लोग उनकी बात करेंगे। तो इनमें से प्रमुख रूप से आपका अगर हम उत्तरी शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की बात करेंगे तो आपका उत्तरी अमेरिका में ये देखिए यहाँ पर प्रेरीज लिखा हुआ है, प्रेरीज ये प्रमुख रूप से यहाँ पर पाए जाते हैं, प्रेरीज घास के मैदान। और प्रेरीज घास के मैदान को दुनिया की, विश्व की क्या कहा जाता है, रोटी की टोकरी कहा जाता है। वो इस वजह से कि इन प्रेरीज के घास के मैदानों में सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन दोस्तों किया जाता है या उत्पादन यहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है। अगर बात करें तो प्रेरीज मुख्य रूप से यूएसए और कनाडा में पाए जा पाई जाती है। तो ये आपका देखिए, ये जो है आपका अलास्का है, अलास्का जो है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका का हिस्सा है। अगर यहाँ से इसको हम ऐसे बांटेंगे और यहाँ से आपका जो ये है, ये आपका यूएसए का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, और ये आपका अलास्का है। ये दोनों आपका संयुक्त राज्य अमेरिका के ही हिस्से हैं, बीच वाला देश जो है वो कनाडा है। तो कुछ जो वनस्पतियाँ हैं या प्रेरित घास के मैदान हैं वो आपके क्या है कि आपके यूएसए में भी हैं, और मुख्य रूप से अगर बात करेंगे प्रेरित घास के मैदान तो कनाडा में है, और इनको विश्व की रोटी की टोकरी के नाम से भी जाना जाता है। दूसरी बात हम लोग करेंगे यहाँ पर हम लोग बात करेंगे शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की बात कर रहे हैं, तो अब यहाँ पर आएँगे, यहाँ पर आएँगे तो देखिए आपका लिखा हुआ है पुस्ताज। पुस्ताज जो है मुख्य रूप से हंगरी में पाया, पाई जाने वाली घास घास है और ये यूरोप में है। अगर महाद्वीप की बात करेंगे तो यूरोप में, अगर किसी देश की बात करेंगे तो आपका हंगरी, तो हंगरी में पुस्ताज नाम की क्या घास पाई जाती है। इसके बाद और आगे जब जाएँगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर स्टेपीज लिखा हुआ है। स्टेपीज, स्टेपीज प्रकृति की जो घास है वो मुख्य रूप से आपका जो आ, ये आपका पश्चिमी रूस है वहाँ पर, और इसके अलावा जो आपका यूरो मध्य एशिया या जो एशिया का कुछ हिस्सा है वहाँ पर भी आपका स्टेपीज घास के मैदान पाए जाते हैं। तो अगर दोनों को सम्मिलित रूप से बात करेंगे तो यूरेशिया पे स्टेपीज घास के मैदान पाए जाते हैं, लेकिन कुछ हिस्सा अगर हम यूरोप पे लेंगे तो ये आपका कौन सा इलाका आएगा, रूस का, और इधर आधा रूस जो है आपका यूरोप में है और आधा रूस जो है आपका इस तरफ यहाँ पे आता है, किसमें, आपका एशिया में आता है। जब महाद्वीप पढ़ाएँगे तो आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बातें यहाँ पर बताएँगे कि किस, किस तरीके से हम रूस को विश्व का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से देश मानते हैं, लेकिन जब हम सिर्फ एशिया की बात करते हैं तो चीन सबसे बड़ा हो जाता है। विश्व में सबसे बड़ा देश रूस, लेकिन जब हम ये बात करेंगे कि एशिया का सबसे बड़ा देश तो रूस नहीं होता, फिर हम चीन को कहते हैं। वो इस वजह से क्योंकि रूस का आधा हिस्सा आपका कहाँ पर है, यूरोप में पाया जाता है, इस वजह से। तो स्टेपेज घास का मैदान आपके कहाँ है, यूरोप में भी है और एशिया में भी है, अर्थात सम्मिलित रूप से यूरेशिया में स्टेपेज घास के मैदान पाए जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख रहे हो मंचूरिया घास के मैदान। मंचूरिया घास के मैदान ये प्रमुख रूप से आपका चाइना में पाई जाने वाली घास है, जो कि वैसे आप जो चाइनीज़ फूड हैं जिसमें से मंचूरियन एक फूड भी होता है जो लोग काफ़ी पसंद करते हैं, तो आप उससे याद करने के लिए उसको याद कर सकते हैं उस नाम से। मंचूरिया नामक घास के मैदान जो हैं वो चाइना में पाए जाते हैं और मंचूरियन जो आपका फास्ट फूड है वो भी चाइना का ही है। तो इस तरीके से इसको आप याद कर सकते हैं। तो ये आपके शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के आपके कौन से क्या हो गए, आपकी घास के मैदान हो गए। तो ये आपके उत्तरी शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान हैं। लेकिन जब हम बात करेंगे दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की, तो प्रमुख रूप से आएगा आपका पंपास, जो कि अर्जेंटीना में पाया जाता है, वैसे चिली में भी है, लेकिन प्रमुख रूप से पंपास घास के मैदान अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप देख रहे हो वेल्ड, वेल्ड नाम का जो घास है वो आपका दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप का जो एक देश है दक्षिण अफ्रीका, जो कि आपके दक्षिण में है, जिसकी वजह से इसको दक्षिण अफ्रीका कहते हैं, यहाँ पर अब वेल्ड घास के मैदान पाए जाते हैं। आप इधर देख रहे हो डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, तो डाउन्स जो है घास के मैदान ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया सबसे डाउन में है और डाउन में जो है ऑस्ट्रेलिया, तो जो डाउन में है वहां पर डाउन्स नाम की घास पाई जाती है। इस तरीके से इसको हम याद कर सकते हैं। इसके अलावा अगर और हम बात करें, और देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि डाउन्स जहाँ घास के मैदान है इस एरिया पे कौन सा जीव प्रमुख रूप से पाया जाता है, तो कंगारू जो है वो प्रमुख रूप से डाउन्स घास के मैदानों में पाया जाता है। अब आगे हम लोग बात करेंगे, अब हम आगे बात करेंगे ध्रुवीय क्षेत्र में पाए जाने वाले घासों की। तो आप देख रहे हो ये वाला जो एरिया है, ये जिसको हम टुंड्रा वनस्पति बोलते हैं। ये ग्रीनलैंड में प्रमुख रूप से टुंड्रा वनस्पति है। इसके अलावा ये आपका एशिया में भी इस तरीके से विस्तृत है। देखिए, टुंड्रा के पहले एक और घास वनस्पति आती है, इसको हम टैगा नाम देते हैं, टैगा। तो आप यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं किया हुआ है, आप उसको दिमाग में रख सकते हैं। तो टुंड्रा वनस्पति क्या होती है? देखिए, टुंड्रा वनस्पति का मतलब होता है टुंड्रा का मतलब होता है, टुंड्रा का शाब्दिक अर्थ होता है बंजर भूमि। क्या होता है? बंजर भूमि। क्यों बंजर भूमि क्यों होती है? क्योंकि यहाँ का तापमान माइनस में होता है और सर्दियों में तो और ज़्यादा चला जाता है माइनस में, जिसकी वजह से यहाँ आप सोचो कि जब बर्फ ही बर्फ रहेगी तो क्या घास वहाँ पर कोई उगेगी? नहीं उगेगी। लेकिन कुछ समय पश्चात जब ग्रीष्म ऋतु आती है तो ग्रीष्म ऋतु में कुछ समय के लिए जो बर्फ है वो पिघलती है और कुछ समय के लिए ही यहाँ पर घासें उगती है, कुछ फूल के पौधे भी उगते हैं, कुछ फूल के पेड़ उगते हैं। एक खास यहाँ वनस्पति की बात यह है कि यहाँ की जो वनस्पति है वो लंबे समय तक रहती है लेकिन बड़े नहीं होते हैं। यहाँ की वनस्पति या पौधे जो होते हैं उनकी लंबाई ज़्यादा नहीं होती है। इसके अलावा जो दक्षिण में जैसे ही जाएंगे तो टैगा वनस्पति है, वहाँ कोड़धारी वन पाए जाते हैं। जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे वनस्पतियाँ ना के बराबर पाई जाएंगी और जो पाई भी जाएंगी उनकी हाइट क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये सबसे ज़्यादा निम्न ताप वाला एरिया है जहाँ पर टुंड्रा नाम की वनस्पति पाई जाती है। और दोस्तों दोस्तों इन्हीं टुंड्रा प्रदेशों में कई प्रकार की प्रजातियां, जिसमें से इस, एस्किमो, आपने नाम सुना होगा एस्किमो का, और जो कि बर्फ में अपना घर बना के रहते हैं। यहाँ पर रेंडियर नाम का जो आपका पशु है वो पाया जाता है, साथ साथ में मुस्क बैल भी है। अर्थात बर्फीली जगहों पर जो भी पशु पाए जाएंगे वो बड़े बड़े बाल वाले होंगे, क्योंकि उनको टेम्परेचर चाहिए होता है, इस वजह से। मुस्क बैल है आपका, पेंगुइन पक्षी है और रेंडियर है। इसके अलावा आपका ध्रुवीय भालू होता है, ध्रुवीय लोमड़ी होती है। तो इस तरीके के ये जीवधारी पाए जाते हैं। रेंडियर का बहुतायत में यहाँ पर एस्किमो जनजाति के लोग शिकार करते हैं, क्योंकि खाल और जो आपका भोजन है मांस, उसके वो उसी पर वो लोग डिपेंड हैं रेंडियर जीव पर। एस्किमो एस्किमो का एस्किमो जो लोग हैं वो अपना प्रमुख रूप से मांस पर डिपेंड रहते हैं। और यहाँ बर्फ़ में, सागर में जो जल होता है, बर्फ़ बर्फ़ ऊपर होती है, तल में पानी होता है। ऊपर बर्फ़, तल में पानी, और यहाँ पर मुख्य रूप से वेल वेल जो आपकी मछली है वो पाई जाती है, और बारबस नाम की एक मछली पाई जाती है। तो ये लोग इन मछलियों को शिकार करते हैं और जिस शस्त्र के द्वारा करते हैं उस शस्त्र का नाम है हारपून। हालांकि अब जो है जब से ये लोग आपके जैसे कि यहाँ की बात करेंगे, अमेरिका के लोग यहाँ पर गए, कुछ लोग यहाँ पर गए, और मंगोलियन प्रजाति टाइप के होते हैं ये लोग। मंगोलियन जो मंगोलाई मंगोलियन जो प्रजाति के लोग होते हैं उनका अक्ष यहाँ पर इन, इन जातियों को अर्थात स्कीमों में देखा जा सकता है। तो जब अब कुछ लोग वहाँ पहुँचे हैं तो बंदूकों का इस्तेमाल भी होने लगा है। वैसे एग्जाम में बहुत समय से पहले से पूछ रहा है कि जो एस्किमो जनजाति है उसका प्रमुख हथियार क्या है, शस्त्र क्या है, वो आपका क्या है, हारपून।
और ये हारपून जो है दोस्तों, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि व्हेल की रीढ़ की हड्डी से बनता है, रेल व्हेल की हड्डी से बनता है, है ना। और इसके अलावा जो रेंडियर जो आपका जीव होता है, रेंडियर की जो नसें होती हैं उन नसों से जाल बनाते हैं ये जीवों को पकड़ने के लिए एस्किमो जनजाति के लोग। तो ये टुंड्रा वनस्पति यहाँ पर इस तरीके से पाई जाती है। तो दोस्तों एक बार मैं रिवाइज किए दे रहा किए दे रहा हूँ आपको कि जो आपकी सेलवास है, ये सेलवास घास के मैदान जो है वो आपका विषुवतीय घास का मैदान है, जो विषुवतीय रेखा में पाया जाता है, जीरो से दस अक्षांश उत्तरी और दक्षिणी पे। अगर हम बात करेंगे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाने वाले घास के मैदानों की, तो लानोस है जो आपका वेनेजुएला में है, कंपास है जो आपका ब्राज़ील में है, और उसके अलावा यहाँ पर हम बात करेंगे सवाना जो कि आपका सूडान पे पाया जाता है। तीन प्रमुख रूप से थे। अब जब शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की बात करेंगे तो आपका प्रेरीज मुख्य रूप से आएगा उत्तरी अमेरिका में, मुख्य रूप से कनाडा पे है। पुस्ताज जो आपका यूरोप में है, हंगरी नामक देश पे है सबसे ज़्यादा। स्टेपीज आ जाएगा आपका इसी पे, और मंचूरिया घास के मैदान जो चाइना पे आ जाएगा। और जब हम दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदानों की बात करेंगे तो पंपास जो प्रमुख रूप से अर्जेंटीना में विस्तृत है। इसके अलावा जो हम बात करेंगे दक्षिण अफ्रीका में तो आपका वेल्ड है और ऑस्ट्रेलिया में आपका डाउन्स है। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रमुख आपके घास के मैदान के बारे में। और यहाँ से लगभग कई बार तो सुमेलित करने के लिए प्रश्न पूछा जाता है और कई बार यहाँ से सीधा पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा घास का मैदान आपका उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाया जाता है, या निम्न में से, या ये पूछ लेगा पंपास घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं। तो इस तरीके से एक दो प्रश्न यहाँ से बनते हैं। तो दोस्तों ये video यहीं पर हम लोग समाप्त करते हैं। Thank you very much.